नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हिंदी सेशन का समय हो चुका है और हम आपके सामने हिंदी सेशन के साथ उपस्थित हैं आपके अपने प्लेटफॉर्म पर mscompetitionPoint9456 पर। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हिंदी सेशन हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है और क्यों महत्वपूर्ण है, इसलिए क्योंकि जैसे आगामी परीक्षाएं हैं ssc gd, उत्तर प्रदेश police, देखिए आज भी अखबार में उत्तर प्रदेश police को लेकर आया है और नोटिफिकेशन जो है इसी सप्ताह में आ जाएगा। तो जो लोग भी दोस्त लाइव आ चुके हैं वो अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे। और दोस्तों आपको पता है कि ये सेशन जो है हमारा डेली शाम को 7 बजे, अ, प्रस्तुत होता है। दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे हिंदी में एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जो बहुत ज़्यादा डाउटफुल टॉपिक होता है, जिसके हम बात करते हैं विशेषण या Adjective. तो आप सबको पता है कि विशेषण जो होते हैं, विशेषण जो होते हैं वो हम कितने भागों में बांटते हैं विशेषणों को। तो विशेषण जो होते हैं, देखिए आप सबसे पहले सार्वनामिक विशेषण को कर लीजिए, ठीक है, सार्वनामिक विशेषण होता है। दूसरे की अगर बात करें तो गुणवाचक विशेषण होता है, तीसरा आपका संख्यावाचक विशेषण होता है और चौथा जो होता है परिमाणवाचक विशेषण होता है। कल हमने सीखा था विशेषण क्या होता है, विशेषण किस प्रकार से बने होते हैं, और मैं आप आज फिर रिकॉल कर रहा हूँ कि विशेषण क्या होते हैं। जिन शब्दों के द्वारा, जिन शब्दों के द्वारा किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जाती है उन्हीं को हम विशेषण कहते हैं। और जिस शब्द की वो संज्ञा हो या सर्वनाम हो, जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है वो खुद विशेष्य होता है, वो खुद क्या होता है, विशेष्य, ठीक है। जैसे कहा कि ये मार्कर बहुत सुंदर है, तो मार्कर सुंदर है तो मार्कर की विशेषता क्या है, सुंदरता, तो ये तो हो गया विशेषण, और मार्कर खुद क्या हो गया, विशेष्य हो गया। तो इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। किसी भी शब्द की जब विशेषता बताते हैं तो जिस शब्द से उसकी ख्याति करते हैं, विशेषता बताते हैं, गुण बताते हैं, वो तो होता है विशेषण, और किसकी बता रहे हैं वो खुद विशेष्य होता है, वो संज्ञा भी हो सकता है और वह सर्वनाम भी हो सकता है। तो कल हमने सीखा था इसके बारे में, कल सीखा था कि विधेय विश-, विशेषण कौन से वाक्य होते हैं और विशेष्य विशेष विशेषण कौन से वाक्य होते हैं, तो ये भी सीखे थे। आज जो हमारा टॉपिक है वह है आपका गुणवाचक विशेषण। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो क्या है आपका, गुणवाचक विशेषण, ठीक है। तो आज शुरू करते हैं सेशन गुणवाचक विशेषण से, ठीक है। और क्या होता है गुणवाचक, तो यहाँ से आपको बता रहा हूँ गुण, जिस व्यक्ति के अंदर गुण होते हैं या जिसके गुणों का वाचन किया जाता है, जिनके गुणों का वाचन किया जाता है उसे कहते हैं गुणवाचन विशेषण कहते हैं, ठीक है भैया। तो इसकी परिभाषा आपको पता होनी चाहिए। जिस विशेषण शब्द क्या होता है, जिस विशेषण शब्दों से या जिन विशेषण शब्दों से, यहाँ हम न लिख सकते हैं, टेंथ बन जाएगा, जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा सर्वनाम, और सर्वनाम को हम, इन्हें संज्ञा सर्वनाम को हम क्या कह सकते हैं? विशेष्य। क्या कह सकते हैं? विशेष्य। जिन शब्द, जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम के गुण, के गुण, दशा, गुण, दशा, स्वभाव, स्वभाव, स्थिति, ठीक है, स्थिति, रंग रूप, रंग रूप, ठीक है, आकार, आकार आदि का बोध होता है, आदि का बोध होता है, उसे हम क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसे किसी के गुण है, वह क्या हो सकता है? ईमानदार हो सकता है, बेईमान हो सकता है, दशा दुबला पतला हो सकता है, गरीब हो सकता है, स्वभाव ईमानदारी स्वभाव हो सकता है, स्थिति धनाढ्य हो सकती है, निर्धन हो सकती है, रंग रूप गोरा काला हो सकती है, आकार मोटा पतला हो सकती है। तो इन सभी को हम क्या कह सकते हैं? हम क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण कहते हैं। वैसे मूलतः मतलब इनकी संख्या जो है, अगर हम देखें तो संख्या जो है किसी व्यक्ति के गुणों की संख्या पता नहीं लगा सकते, तो क्या है? अनिश्चित है, अनिश्चित है। फिर भी मूलतः, मूलतः कितने प्रकार के होते हैं? मूलतः चौदह प्रकार के होते हैं। मूलतः कितने प्रकार के होते हैं? चौदह प्रकार के होते हैं। संख्या अनिश्चित होती है, मगर फिर भी मूलतः कितने प्रकार के होते हैं? चौदह। क्यों? किसी व्यक्ति के गुण, दशा, स्थिति, स्वरूप, स्वभाव का कोई पता नहीं लगा सकता, कोई भी पता नहीं ला सकता बच्चा, ये आपको याद रखना है, ठीक है, कोई पता नहीं लगा सकता। तो मैं आपको बता सकता हूँ, सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें तो रंगवाचक या रंग सूचक, रंग सूचक, रंग सूचक, रंग सूचक क्या होते हैं या रंग बोधक, कोई दिक्कत थोड़ा ही है। अब इसमें क्या हो सकता है? लाल हो सकता है, नीला हो सकता है, आपका काला हो सकता है आदि, ये सभी रंग इसमें आ जाएंगे। दूसरा अगर हम यहाँ लिखें, दूसरा अगर हम यहाँ लिखें तो काल सूचक, क्या लिख सकते हैं हम? काल सूचक, काल सूचक। काल सूचक में अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है? प्राचीन हो सकता है, प्राचीन काल बोलते हैं तो प्राचीन होता है। आधुनिक हो सकता है, क्या हो सकता है? प्राचीन हो सकता है, आधुनिक हो सकता है, ठीक है, ताज़ा हो सकता है, मौसमी हो सकता है, क्या हो सकता है? ताज़ा हो सकता है, मौसमी हो सकता है, आगामी हो सकता है, आगामी भी हो सकता है। ठीक है भाई, तो रंग सूचक हो चुका है, काल सूचक हो चुका है। अगर हम यहाँ बताएं गुणवाचक, क्या बताएं? गुणवाचक, गुणवाचक, तो गुण में सच्चा हो सकता है, झूठा हो सकता है, झूठा हो सकता है गुण में, सच्चा गुण हो सकता है, झूठा गुण हो सकता है, अच्छा हो सकता है, अच्छा हो सकता है, बुरा हो सकता है, ठीक है, बुरा हो सकता है, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया, सीधा हो सकता है, कपटी हो सकता है, सीधा हो सकता है, कपटी हो सकता है आदि। ठीक है भाई, तो ये होते हैं। अगर हम इसमें ही चौथा प्रकार देखें, इसमें भी हम चौथा प्रकार देखें क्या हो सकता है, हम लिख सकते हैं आकार सूचक, आकार सूचक। आकार सूचक में हम क्या लिख सकते हैं, जैसे गोल, गोल, लंबा, ठीक है, गोल, लंबा, मोटा, मोटा, ठीक है, तिकोना, तिकोना, नुकीला, नुकीला हो सकता है, हाँ भाई नुकीला हो सकता है, पतला हो सकता है, पतला, पतला हो सकता है ये। ठीक है, अवस्था और दशा लिख सकते हैं, अवस्था व दशा, अवस्था व दशा भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? अवस्था दशा, जैसे स्वस्थ कह सकते हैं, स्वस्थ कह सकते हैं, ठीक है, वृद्ध कह सकते हैं, वृद्ध कह सकते हैं, युवा कह सकते हैं, युवा लिख सकते हैं, निर्धन लिख सकते हैं, निर्धन लिख सकते हैं बेटा, कमजोर लिख सकते हैं, कमजोर लिख सकते हैं, पतला लिख सकते हैं, ठीक है भाई, रोगी लिख सकते हैं आदि। तो और भी हैं, अब इतने थोड़ा ही चौदह के चौदह थोड़ा ही लिख पाओगे, चौदह लिखोगे तो चौदह लिख के लिखने लिखने में रह जाओगे। ठीक है भाई, चौदह लिखोगे तो चौदह में लिखते लिखते रह जाओगे। ठीक है, चाहते हो तो एक आध और लिख लो, चलो छठा में एक और लिख लो, चलो अगर मन कर रहा है तो। इसे हम लिख सकते हैं स्वाद या गंध सूचक, स्वाद या गंध सूचक, स्वाद या गंध सूचक लिख सकते हैं। स्वाद या गंध सूचक में क्या हो सकता है, जैसे खट्टा मीठा, खट्टा मीठा हो सकता है, ठीक है, चटपटा, चटपटा हो सकता है, तीखा हो सकता है, तीखा हो सकता है, फीका हो सकता है। ये अब तो समझ गए, बताइए आप समझ चुके होंगे अब तो। चलिए एक बार समझ लेते हैं गुणवाचक विशेषण क्या होता है। जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा, सर्वनाम, जिन्हें विशेष्य कहते हैं हम, कि गुण, दशा, स्वभाव, स्थिति, रंग रूप, आकार आदि का बोध होता है, उन्हें हम क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण कहते हैं। या जिनके अंदर गुण होता है, जिनके अंदर गुण होता है उन्हीं गुणों को हम ये कहते हैं। ये संख्या अनिश्चित होती है, इनके किसी भी व्यक्ति के ना तो गुणों का पता चला है, मेरे मन में क्या है, क्या गुण है वो आपको नहीं पता है, तुम्हारे अंदर क्या गुण है वो नहीं पता, मगर जो दिखते हैं मूलतः वो चौदह प्रकार के होते हैं। जो दिखते हैं मूलतः वो कितने प्रकार के होते हैं? चौदह प्रकार के होते हैं। और उनमें से कुछ ये हैं आपके सामने। रंग सूचक हो सकते हैं, कोई काला, सफ़ेद, लाल ऐसे दिख सकता है। काल सूचक हो सकते हैं, आधुनिक, प्रा, प्राचीन, ताज़ा, मौसमी, आगामी। गुणवाचक में सच्चा, झूठा, अच्छा, बुरा, सीधा, कपटी ये हो सकते हैं। आकार सूचक में गोल, लंबा, मोटा, तिकोना, नुकीला, पतला हो सकता है। अवस्था व दशा सूचक में स्वस्थ हो सकता है, वृद्ध हो सकता है, युवा हो सकता है, निर्धन, कमजोर, पतला, रोगी आदि हो सकता है। स्वाद गंध सूचक में खट्टा, मीठा, चटपटा, तीखा, फीका वगैरह वगैरह ये होते हैं। अब आप सोच रहे होगे सर ये तो किताब में भी लिखा है, अब हम इसको किस तरीके से एग्जाम में पहचानेंगे? तो बच्चा एग्जाम को पहचानने के लिए आपको एग्जाम्पल की ज़रूरत पड़ती है। एग्जाम को पहचानने के लिए किसकी? एग्जाम्पल की ज़रूरत पड़ती है। और एग्जाम्पल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें इसको रफ करना पड़ेगा, फिर हम उसके एग्जाम्पल आपको बताएंगे। ठीक है, अगर आपने लिख लिया हो तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है भाई, बहुत अच्छी बात है अगर आपने लिख लिया हो तब। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो तो आप इन चीज़ों को ना लिखना ज़रूर पड़ेगा आपको, क्योंकि जब तक लिखोगे नहीं आप, जब तक काम नहीं चलेगा। ठीक है भाई, चलिए अब हम इसके ही एग्जाम्पल कराते हैं कि गुणवाचक के एग्जाम्पल क्या है। जैसे मैं यहाँ लिख सकता हूँ, मैं एक लिख सकता हूँ अमित एक कुशाग्र कुशाग्र विद्यार्थी है, यानी कि हम एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं अमित, अमित एक कुशाग्र विद्यार्थी है, कुशाग्र विद्यार्थी है। तो आप आप इसमें बताइए, कुशाग्र तो हो गया इसमें विशेषण, ठीक है, विद्यार्थी क्या हो गया? विशेष्य। तो ये क्या हो चुका है? ये हो चुका है विशेष्य। और ये क्या गुण है इसका? ये हो गया विशेषण। क्या हो गया? विशेषण। और कैसा है ये? ये गुणवाचक है। ये क्या है भाई? गुणवाचक। कैसा है? गुणवाचक। और गुणवाचक में भी क्या है? गुण। गुणवाचक में भी इसका क्या है? गुण है। ठीक है भाई, क्लियर। अमित ने आधुनिक इतिहास पढ़ा। दूसरा हम लिख सकते हैं यहाँ पर अमित ने आधुनिक इतिहास पढ़ा, इतिहास पढ़ा, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो गया? आधुनिक। क्या बताता है आधुनिक? किसे बताता है भाई आधुनिक? बताइए। काल बोधक को बताता है। किसे बताता है? काल बोधक को। काल सूचक या बोधक लिख सकते हो, सूचक, काल की सूचना दे रहा है, ठीक है। किसकी सूचना दे रहा है? काल की सूचना दे रहा है। तीसरा हम यहाँ लिख सकते हैं राधा सुंदर लड़की है, राधा सुंदर लड़की है। तो अब यहाँ पर क्या बता रहा है? सुंदर शब्द है, तो सुंदर किसे बता रहा है जल्दी बताइए। सुंदर गुण है, सुंदर क्या होता है? गुण होता है। तो ये क्या है जी? ये गुण है उसका। क्या है ये? गुण है। चौथा एग्जाम्पल है, हाँ चौथा, मीरा बहुत, मीरा बहुत दुबली है। क्या लिख सकते हैं हम इसको? मीरा बहुत दुबली है, तो दुबली ये दशा है, ठीक है। क्या है ये? दशा। तो ये हो गया दशा सूचक। कैसे हो गया दशा? बहुत तो प्रविशेषण है, ये तो होता है प्रविशेषण। विशेषण जो विशेषण की विशेषता बताता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं, ठीक है। राहुल ने, अब एक और बना सकते हैं, या राहुल के पैर में, ऐसे लिख सकते हैं। पांचवा एग्जाम्पल, राहुल के पाम में नुकीला तार चुभ गया, तार चुभ गया। तो नुकीला जो है ये कैसा है? नुकीला जो है वो किस तरीके का है जल्दी बताओ। आकार सूचक। कैसा है? आकार बोधक, आकार बोधक है, ठीक है भाई, आकार बोधक है। कह सकते हैं सलमा ने लाल सूट पहना है। एग्जाम्पल हो जाएगा छठा, सलमा ने लाल सूट पहना है, पहना है। तो यहाँ लाल क्या हो गया? लाल हो गया रंग बोधक। तो हम इस तरीके से पता कर सकते हैं। ये है इसके, ये आपके क्या है, इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है भाई, यही इसके क्या है एग्जाम्पल है, इन्हें नोट कर लो। अमित एक कुशाग्र विद्यार्थी है, ये भी हो गया यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर कुशाग्र था, गुण था इसका। अमित ने आधुनिक इतिहास पढ़ा, तो यहाँ पर आधुनिक यह हो गया आपका कालबोधक। राधा सुंदर लड़की है, तो भाई यहाँ पर सुंदर जो हो चुका है वो क्या हो चुका है, गुण हो चुका है। मीरा बहुत दुबली है, तो दुबली जो हो तो दशा हो गई, क्या हो गई बेटा, दशा हो गई है, ठीक है। राहुल के पाँव में नुकीला तार चुभ गया है, तो नुकीला जो हो गया आकार हो चुका है। सलमा ने लाल सूट पहना है, तो ये कौन सा हो गया है, ये रंग बोधक हो गया, ठीक है भाई। तो अब तो नोट कर लिए होंगे। चलिए अब ये गुणवाचक हो चुका है। इसके बाद में हम जो कराने वाले हैं, इसके बाद में हम जो कराने वाले हैं आपको वो कराने वाले हैं संख्यावाचक। क्या कराने वाले हैं? संख्यावाचक विशेषण कहलाने वाले हैं। क्या कराने वाले हैं? संख्यावाचक विशेषण। ठीक है भाई, तीसरे नंबर पर क्या हो जाएगा आपका? संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण हम कहेंगे इसको। तो आप संख्या से नाम से पता चलेगा संख्यावाचक, यानी कि जो संख्या का वाचन करे, जो संख्या का वाचन करे। ठीक है, तो हम इसे लिख सकते हैं जिन विशेषण शब्दों से, विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा या सर्वनाम की, की संख्या का बोध हो तब संख्यावाचक विशेषण होते हैं। संख्यावाचक विशेषण होते हैं। क्लियर? यहां तक बताइए, हो गया यहां से। यह दो प्रकार के होते हैं। कितने? दो प्रकार के होते हैं भैया। कितने प्रकार के? दो। एक तो होता है अनिश्चित संख्या वाचक विशेषण, ठीक है। दूसरा जो होता है वो क्या होता है? अनिश्चित, अनिश्चित संख्या वाचक विशेषण। ये दो प्रकार के होते हैं, इस बात को समझो। दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं निश्चित संख्यावाचक विशेषण, एक होता है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। क्लियर? इतनी बात आ गई समझ में? ठीक है भाई, हाँ चलो बहुत बढ़िया, क्लियर भाई। हाँ, अब देखिए इसमें जो पहला होता है वो क्या होता है? पहला क्या होता है? निश्चित संख्या वाचक विशेषण। ठीक है भाई, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो इसमें क्या होता है? जिसमें, जिसमें निश्चित संख्या का बोध हो, निश्चित संख्या का बोध हो, ठीक है भाई, जिसमें निश्चित संख्या का बोध हो उसे निश्चित संख्यावाचक कहते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं समझ गए नहीं? ये छह प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? छह प्रकार के होते हैं। तो पहला प्रकार क्या होता है? पहला प्रकार क्या होता है भाई? वो होता है आपका आवृत्ति सूचक। पहला होता है आपका गणना सूचक। क्या होता है? गणना सूचक।
गणना सूचक। अब ये भी समझ लो, गणना सूचक खुद दो प्रकार के होते हैं। गणना सूचक खुद कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार। एक तो होते हैं पूर्णांक और एक होते हैं अपूर्णांक। एक होते हैं पूर्णांक और एक होते हैं अपूर्णांक। गणना हम एक तो पूर्णांक की कर सकते हैं, एक अपूर्णांक की। ठीक है, तो हम इसमें क्या लिख सकते हैं? एक, दो, तीन, चार, ऐसे गणना। अपूर्णांक में क्या कर सकते हैं? अपूर्णांक गणना सूचक में हम क्या लिख सकते हैं? हम क्या लिख सकते हैं? आधा, पौन, आधा, पाव, सवा, पौन, हम ये लिख सकते हैं अपूर्ण में। ठीक है भाई, अपूर्ण में होता है ये। तो पूर्णांक में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ ये हम काउंट कर सकते हैं, गणना कर सकते हैं। जबकि अपूर्णांक में कर सकते हैं आधा, पाव, सवा, पौन, डेढ़, पौने दो, इस तरीके से। क्लियर भाई इतनी बात? ठीक है। फिर होता आवृत्तिवाचक। आवृत्तिवाचक, आवृत्तिवाचक कौन कौन से होते हैं? आवृत्ति में क्या होता है? ती, तिगुना, चार गुना। ठीक है, क्या होता है? तिगुना, चौगुना, ऐसी चीजें होती हैं आवृत्ति में। ठीक है भाई, आवृत्ति में पता चल गया है। फिर एक होता है आपका क्रमवाचक। क्रमवाचक क्या होता है? पहला, दूसरा, तीसरा। ठीक है भाई, पहला, दूसरा, तीसरा। क्लियर? बताओ बताओ जल्दी बताओ। एक होता है आपका समुदायवाचक। कौन सा होता है? समुदायवाचक, समुदाय के साथ। एक होता है समुदायवाचक। कौन सा होता है भाई? समुदाय। जैसे तीनों, चारों, पांचों, तीनों, चारों, पांचों, इस तरीके से। ठीक है, तो अभी आपको समझ में आना चाहिए कि निश्चित संख्यावाचक क्या होते हैं विशेषण, जिनकी निश्चित संख्या का बोध होता है उन्हें हम निश्चित संख्यावाचक कहते हैं। और इनके कितने प्रकार होते हैं? छह प्रकार होते हैं, जिसमें एक हमारा आ चुका गणना सूचक। अभी हम एग्जाम्पल में इन्हें सिद्ध कराएंगे। गणना सूचक में क्या होता है? पूर्णांक सूचक और एक अपूर्णांक। तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार, ये तो हो गए पूर्णांक पूर, पूरा तरीके से। अपूर्णांक में कौन से हो गया? आधा, पाव, सवा, पौन, डेढ़, पौने दो, इस तरीके से। आवृत्ति में कौन सा होता है? तिकोना, चौकोना। ठीक है, और ये आपका दूसरा हो जाएगा, ये आपका तीसरा हो जाएगा और ये चौथा। अभी दो और बच रहे हैं इसमें। ठीक है, दो और बच रहे हैं। और दो में कौन कौन सा है? एक समुच्चय बोधक। एक कौन सा होता है? समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक।
समुच्चय बोधक में ये पांचवा है आपका। समुच्चय बोधक में क्या होता है, समुच्चय को कहते हैं। जैसे समुच्चय के लिए हम क्या कह सकते हैं, जैसे दर्जन, सत्सई, सदी, हम लिख सकते हैं दर्जन, ठीक है, सदी, शताब्दी आदि, ये हम लिख सकते हैं दर्जन, सदी, शताब्दी। छठे में होता है प्रत्येक वाचक। छठे में कौन सा होता है, प्रत्येक वाचक, प्रत्येक वाचक, जैसे एक एक, एक एक, हर एक, हर एक और प्रत्येक, प्रत्येक, तीन तीन, तीन तीन, कहते नहीं तीन तीन भाई हैं, तो चार चार, इस तरीके से ये हो जाएंगे आपके। मैं एक बार देख लेता हूँ पीछे कैमरे में कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको मिस हो रहा हो, ठीक है, दिख रहा है बराबर, देखते हैं। I think हाँ दिख रहा है, बस थोड़ा सा कट रहा है नीचे, कोई बात नहीं, मैं वो आपको बता दूंगा, मैं बोल दूंगा। तो समझो, पहले इनको दोबारा सुन लो, फिर शायद राइटिंग में कोई दिक्कत हो तो आपकी इसकी ब्राइट अपना वो जो है आ, लेवल बढ़ा लो इसका, क्योंकि हम आ, अच्छे लेवल पर कर लो इसको, हाई उस पर कर लो डाटा पर। तो देखिए, निश्चय संख्यावाचक विशेषण क्या होता है, जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो तब संख्यावाचक विशेषण होता है। दो प्रकार के होते हैं बेटा, और दो प्रकार में निश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण में जिसमें निश्चित संख्या का बोध होता है तो ये छह प्रकार के होते हैं। एक गणनावाचक होते हैं, तो गणनावाचक में पूर्णांक, अपूर्णांक, ठीक है। आवृत्तिवाचक में तिगुना चौगुना, क्रमवाचक में पहला दूसरा तीसरा, समुदायक में तीनों चारों पांचों, ठीक है। समुच्चय बोधक में दर्जन, सदी, शताब्दी, प्रत्येक वाचक में एक एक हर एक, ये इस तरीके से। अब हम बात कर लेते हैं इसमें एग्जाम्पल की। हम इसमें क्या बात कर लेते हैं, एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, और उसके बाद में जब पहचानेंगे कि इसमें क्या दिया गया है, ठीक है भाई। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं इसमें ही, क्योंकि अभी हम निश्चित वाचक में कर रहे हैं, अनिश्चयवाचक में नहीं कर रहे हैं। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या है। जैसे पार्क में चार बच्चे खेल रहे हैं, पहला एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, पार्क में चार बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, चार आ गया यहाँ पर। दूसरा एग्जाम्पल क्या होगा, दूसरा सर्कस में पांच कुत्ते, सर्कस में, सर्कस में पांच कुत्ते हैं, तो पांच आ चुका है, सर्कस में पांच कुत्ते हैं, ठीक है। आ रही बात समझ में। वह कक्षा में तीसरा विद्यार्थी है, वह कक्षा में, वह कक्षा में, कक्षा में तीसरा विद्यार्थी है, तीसरा विद्यार्थी है, ऐसा लिख सकते हो। चौथा एग्जाम्पल, वह दो दर्जन केले खा खा सकता है, वह दो दर्जन केले केले खा सकता है, खा सकता है। ये हो चुका है यहाँ से। ठीक है भाई, बताओ जल्दी बताओ। वह आधा लीटर दूध पी गया, ऐसे भी लिख सकते हैं वह, या वह ऐसे भी लिख सकते हैं, आधा लीटर तो नहीं चलेगा यहाँ पर, हाँ हम लिख सकते हैं वह सवा रुप, उसकी जेब में सवा रुपया है, उसकी जेब में सवा रुपया है। तो यहाँ सवा आ चुका है, यहाँ दो आ चुका है, यहाँ तीसरा आ चुका है, यहाँ पाँच आ चुका है, यहाँ चार आ चुका है। तो ये सब क्या है आपके? निश्चित हैं। ये सब क्या है आपके? निश्चित। ठीक है भाई, क्या है सब? निश्चित है। इसको जरा कवर करेंगे अच्छे से। क्या है ये सब? निश्चित है, कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो ठीक। अब हम लिखते हैं अनिश्चित। क्या लिखते हैं हम? अनिश्चित वाले लिखते हैं। अनिश्चित संख्या वाचक विशेषण। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, जहां निश्चित संख्या ना हो, जहां निश्चित संख्या का बोध न हो, उसे हम कहते हैं अनिश्चित वाचक। ठीक है, अब ये क्या है आपका दूसरा प्रकार है। संख्यावाचक में कौन सा प्रकार है? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। ठीक है भाई, जल्दी से नोट करो पहले तो, ठीक है, इन एग्जाम्पल को, क्योंकि इनको भी रफ करना पड़ सकता है। ठीक है, जल्दी करो इसको कवर, बहुत अच्छे तरीके से कवर कर लो। ठीक है भाई, चलिए अब हम बात करते हैं इसमें एग्जाम्पल में, क्योंकि इसका तो कोई प्रकार होता नहीं। मैं कह सकता हूँ कुछ बच्चे, पहला एग्जाम्पल लिख सकता हूँ, कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं। ठीक है भाई, दूसरा एग्जाम्पल हम यहाँ पर क्या प्रयोग कर सकते हैं, बाहर कुछ बच्चे खेल रहे हैं, बाहर कुछ बच्चे खेल रहे हैं, खेल रहे हैं, ये बन जाएगा। तीसरा हमारा हो जाएगा पॉकेट में कुछ पैसे या पॉकेट से कुछ पैसे निकालो। तीसरा क्या हो जाएगा, पॉकेट से कुछ पैसे निकालो, कुछ पैसे निकालो, ये हो जाएगा। ठीक है भाई, परीक्षा में, परीक्षा में लगभग, परीक्षा में परीक्षा में लगभग सभी विद्यार्थी विद्यार्थी पास हो गए, पास हो गए। ठीक है भाई, तो ये हो गया आपका। तो ये जो है इधर, ये है आपके निश्चित, कैसे हैं ये, ये निश्चित, निश्चित संख्यावाचक, संख्यावाचक विशेषण के एग्जाम्पल, ठीक है। और ये हमारी क्या है, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण के एग्जाम्पल। तो यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर है कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, यहाँ कुछ बच्चे, यहाँ पर क्या है कुछ परीक्षा पैसे, और यहाँ लगभग, ठीक है भाई, यहाँ पर क्या है लगभग, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आ रही बात समझ में, इस तरीके से हम यहाँ पता कर सकते हैं संख्यावाचक और असंख्यावाचक के रूप को अच्छे से संभल कर, ठीक है दोस्तों। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। देखिए हम आधा घंटे की लगभग क्लास लेके चलते हैं आपकी, क्यों लेके चलते हैं आधा घंटे की क्लास, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में ये चीज़ें आ जाएँ, ठीक है, ये चीज़ें अच्छे से समझ में आपको आ जाएँ, इसी वजह से हम आधा घंटे क्लास लेते हैं। अभी आपका एक विशेषण बच रहा है जिसको हम कह सकते हैं परिमाणवाचक। तो पहले संख्यावाचक कवर कर लीजिए, गुणवाचक को कवर कर लीजिए, परिमाणवाचक कल करेंगे, और हम विशेषण का प्रारूप, विशेषण का रूपांतरण हम कल करेंगे कि उत्तरावस्था विशेषण कौन सा होता है, मध्यावस्था विशेषण कौन सा होता है, ठीक है, उत्तराउत्तर विशेषण कौन सा होता है, सब पर हम बात जो करेंगे वो कल करेंगे। और क्योंकि हम ज़्यादा बड़ी क्लास इसलिए नहीं लेते क्योंकि फ़ोन में ज़्यादा समय तक आपको देखना भी नहीं होता है, ज़्यादा मत देखा करो फ़ोन को, फिर आंखों में, आंखों पर इस चीज़ का असर पड़ता है, ठीक है बेटा। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। डेली हम सात बजे आपको प्रोवाइड कराते हैं ये क्लास, हम डेली सात बजे आपको ये प्रोवाइड कराते हैं, जिससे कि आपको अच्छे तरीके से सब चीज़ें समझ में आ जाएँ, ठीक है दोस्तों। तो जैसे ही आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है इस क्लास में या आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो हमें कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। और हम अपने जो है कुछ क्यूज़ भी, क्यूज़ भी डालते हैं इस पर ही, आपके यूट्यूब पर ही, आप यूट्यूब चैनल को एक बार देखकर उसमें भी देख लीजिए। और हम समय समय पर सभी वैकेंसी के जो है नोटिफिकेशन भी आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं, जिससे कि आपको एक तरीके से अपडेटेड रहिए कि किस भर्ती के कितनी वैकेंसी बढ़ाई गई है या कितना हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं, अगर ऐसी क्लास आपको चाहिए तो आप थोड़ा लाइक कर देंगे अगर क्लास आपको अच्छी लगी है तो, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं ऐसी दमदार क्लास के साथ अपने इसी प्लेटफॉर्म पर इसी समय और ऐसे ही जोशो जुनून के साथ। तो जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।